पंद्रा अगस्त हर भारतिये के लिए गर्व और खुशी का दिन होता है 1947 में आज के ही दिन देश आजाद हुआ था 78 वे स्वतंत्रता दिवस के मौके पर देश भर में तिरंगा फेराया गया देश की आन बान और शान तिरंगा हमें आजादी की याद दिलाता है लेकिन क्या आपने कभी सोचा है के 15 अगस्त यानी स्वतंत्रता दिवस पर जंडा क्यों फेहराते हैं और गर्तंत्र दिवस पर क्यों नहीं आएए इस अंतर को समझते हैं I know because up to 1947, you know, August 15th, we were our India flag, the British flag used to hoist It's always, you know, we are under the flag of this, you know, England but not so, once we have got independence, it is a representation of our, you know, independence, we, you know, put our flag into the air so that we declared that we are an independent Indian, we are no more under the colonized, you know, British government so that is why they have hosted the flag after adoption of our constitution, we become republic so adoption of constitution, we become independent then every flag should be, you know, untrocked or closed in the evenings 15 August के दिन तिरंगा जंडा पोल के नीचे से उपर ले जाकर फेहराया जाता है टॉप पर जंडा फेहराना नए राश्ट्र के उदै का प्रतीक है लाल किले पर प्रधान मंत्री का तिरंगा फेहराना अंग्रिंग्जी शासन से देश की आजादी को दिखाता है हाला कि गर्तत्र दिवस यानी 26 जनवरी पर तिरंगा पहले से ही उपर होता है कर्तव व्यपत पर राश्ट्रपती इसे फेहराते हैं यह 1950 में भारती सम्विधान को लागू करने की याद दिलाता है प्रिंगा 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 अजाद्ग्वा दिलाता है सफरोन नहीं बाद प्रिजेशना नहीं हैं लेकिन हर एक का अलग मतलब है स्वतंत्रता दिवस हमारी आजादी का प्रतीक है जबकि गरतंत्र दिवस हमारी लोकतांत्रिक मूल्यों की नीव का ये दोनों ही दिन हमें आजादी के बलिदान और उन आधर्शों की याद दिलाती हैं जो आज भी हमारे जहन में जिन्दा है